हलो दोस्तों मैं हुनिया सिंग बोलबोल बॉल्यूड के साथ और लेकर आई हूं नागिन फाइफ की अपडेट जिया जहां बहुत समय से बहुत लोगों के नाम सामने आ रहे थे क्योंकि जब से कहा जा रहा था कि नागिन फोर भीया खत्तम हो रहा है उसकी जगा पे नागि इनफाइब में पर वैल ऐसा नहीं हो रहा है कि दिपिका क्रिस्टल ने किया है बहुत ज़ादा पैसो का डिमांड ऐसा कहा जा रहा है पर वैल इसके पीछे कितनी बड़ी सचाही में यह तो हम नहीं जानते है और यह भी कहा जा रहा है कि अपने आने वाले जो उनके पर उन्होंने इससे पहले ही एकता का एक शोड़ा था पर उसकी वज़य क्या थी ये भी आप जानते हैं जी हम बात करें हीना खान की जिन्होंने बिग बोस 12 करने के बाद बिग बोस 11 करने के बाद इतनी जदा पॉपुलर हो चुकी थी कि उन्होंने अपना पर दे का रेट बहुत ज़ादा कर चुकी थी पर डे वो बहुत ज़़ादा चार्ज करी थी जिसके चलते एकता कपुन ने तो पहले उन्हें साइन कर चुकी थी कि कोमो लिका के लिए और वो चाती थी कि उस शो को वो कंटीन्यू करे कशोटी जिन्दिगी का पर एकतां के इस शीज का जो पर डे वो बहुत आर डिमान करने लगी हीना खान जिसके चलते आखिरकार एकतां ने बात कह दिया कि हीना गर आप शो छोड़ना चाती है आप छोड़ सकती है पर हीना से जब मीडिया ने ये सवाल पूछा कि हीना ऐसी क्या वज़य है जो आप इतने स्ट्रॉंग रोल को छोड़ना चारी है तो हीना ने ये सवाल पर एक स्माइल करते हूं उन्होंने हमेशा ये ही जबाब दिया था कि भईया मेरा एक मूवी आने वाला है जिसके लिए मैं काम करना चाती हो और मैं टेलिविजन पे फिलाल इस वक्त अब नहीं दिखन चाती हूं क्योंकि अपने बॉल्यूड करियर पे बहुत जादा वक करना चाती हूं जबकि अकर मैं उनके बॉल्यूड करियर की बात करूं तो हीना खान की सारी फिल्म में है बैक टो बैक पिड़ चुकी है जिसके चलते अब हीना खान वापस नागिन 5 में नज़र और अब सुर्भी फाइनली नागिन 5 में नज़र आ सकती है वैल ये दो नियूस तो शायर आपको पहले से मिल चुकी होंगे पर इसमें में लीड एक्टर कौन होगा इसकी एक्स्ल्यूजिव अपडेट में आप लोको दे देती हूं नाम आ रहा है इस वक्षिविंग नार और फाइव की भी शूटिंग होगी अब खतरो के खिलारी की भी जो शूटिंग है वो मुंबई में ही करने वाले है फिनाले वो पर वैल अगर मैं शिविंग की बात करूं तो शिविंग ने इस चीज़ पर फिलाल इस वक्षिविंग से मना किया है वई सुर्भी ने भी य आम इस तरह आना एक तरह से उनके फैंस के लिए बहुत बड़ी बात है क्योंकि लोग अब ये भी सोचेंगे कि भाईया ही ना कई अपना रेट वापस जाके ना बढ़ा दे क्योंकि एकता कपूर हम सब जानते हैं पैसों के मामले में थोड़ा कम पैसा देती हैं जिसके चलत पर एकता को अब ये बात समझ में आ चुकी थी कि उन्होंने जिस कास्टिंग को लेकर वो चल रही थी वो दर्शकों को बिल्कुल पसंद नहीं आ रहा था जिसके चलते टी आर्पी की रेस में इस बार नागिन फोर्ट पूरी तरफ फेल हो चुका था तॉप फाइस में यौ एक और इसक्रीजिव अपडेट में आपको देदेती हूं इस बार का जो नागिन फाइफ है वो ऐसा माना जा रहा है फिनाले फाइफ ooo सकता बेया खतम करो नागिन, पाइफ ऐसा टाइक वाला होगा jhaham pe our showed भी शो में नजर आएंगी, सुर्भी भी नजर आएंगी, बहुत सारे से स्टार हैं, जो नागिन एक से जुड़े हुए से लेकर नागिन 5 तक है, वो सारे लोग नजर आ सकते हैं, आपको नागिन 5, वेल ही तो आने वाले वक्त में क्लियर हो जाएगा, कि आखिरकार नागिन 5 का कौन-कौन पार्ट बनेगा, क्या ये नागिन 5, नागिन 5 तक ही स्टॉप होगा, कि इसके बाद भी इसके और जादा आते रहेंगे भाई, नागिन 5, 6, 7, 8, 9, 10, पता नहीं कब तक चलता रहेगा, वेल चलिए आप भी इंतजार कीजिए कि कब ये शुटिंग शुरू होगी और फाइनली जो नाम इस वक मीडा के सामने खूल के आ रहा है, वो फाइनल हुआ है या नहीं हुआ, इसकी अपडेट भी आप तक बहुत जल्द आ जाएगी, क्योंकि हमने हमेशा देखा है, बहुत सारे नाम सामने आते हैं, पर नाम रियल क्या होता है, ये तो खु कौन कौन इस शो में नजर आएगा, क्या आप एकसाइटेड है नागिन फाइफ देखने के लिए, प्लीज कमेंट करके जो बताएगा और बाकी खबरों के लिए इसी तरह बने रहें ये बोल-बोल बॉली हुट के साथ